टॉप फिफ्टी स्टडी यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज पुनः लेकर के आ गए हैं वन वन लाइनर, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन जो कि आपके परीक्षा में पूछे ही जाएंगे, बहुत महत्वपूर्ण है, पूरा वीडियो आप जरूर देखें। देखिए, वायुमंडल में विद्यमान अक्रिय गैस कौन सी है? पहले दो वीडियो हम डाल चुके हैं, जिनने ना देखे हो तो वो हमारे चैनल पर जाकर के देख सकते हैं प्लेलिस्ट में। देखिए, तो वायुमंडल में विद्यमान अक्रिय गैस कौन सी? ऑर्गन। कौन सी गैस है? ऑर्गन गैस है। वायुमंडल में विद्यमान अक्रिय गैस कौन सी है? ऑर्गन। अगला देखें, वातावरण तथा जीव मंडल के बीच का संबंध क्या कहलाता है? ये मोस्ट है, ठीक है, जो आईएमपी होंगे मैं अलग से बताता जाऊंगा, बिल्कुल याद रखना इनको। वातावरण एवं जीव मंडल के बीच का संबंध क्या कहलाता है? पारिस्थितिकी। क्या कहलाता है? पारिस्थितिकी। किसके किसके बीच का? वातावरण के और जीव मंडल के बीच का संबंध। अगला देखें, ये भी मोस्ट है, ग्रीन हाउस गैसें कौन कौन सी? ग्रीन हाउस गैसें कौन कौन सी? C O two, N O two, C H four, C F C. दोस्तों, प्रतिदिन हम आपको पर्यावरण हो, चाहे बाल विकास हो, चाहे हिंदी, संस्कृत, मैं सारे वीडियो आपको ऐसे लाएंगे, इसलिए मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, सब्सक्राइब पर एक बार क्लिक कर दें, बेल आइकन को दबा दें, जिससे अगला वीडियो आए तुरंत आप तक नोटिफिकेशन आए, जब भी आप फ्री हो तो उसको देख सकते हैं। पूरी तैयारी हम आपको कराएंगे टेट एग्जाम की, आप निश्चिंत हो जाएं, आप हमारे चैनल से जुड़े रहें और रोज़ हमारे चैनल को खोल करके नए नए वीडियो आप देखें। अगला, अगला देखें, अधिकतम वर्षा कहाँ पर होती है? सबसे अधिकतम वर्षा कहाँ पर होती है? सबसे ज़्यादा वर्षा विषुवतीय क्षेत्रों में। जो विषुवतीय क्षेत्र होते हैं उसमें अधिकतम वर्षा होती है। अब विषुवतीय या और जो शब्द आ रहे क्या कहलाते हैं, इनके लिए पर्यावरण की अलग सी क्लासें आपको पढ़ाई जाएंगी। अगला देखें, न्यूनतम वर्षा कहाँ पर होती है? ध्रुवीय क्षेत्रों में। दोनों चीज़ें याद रखें, अधिकतम वर्षा विषुवतीय क्षेत्रों में और न्यूनतम वर्षा मतलब सबसे कम वर्षा होती है ध्रुवीय क्षेत्रों में। ठीक है, अगला देखें, महासागरों की औसत गहराई कितनी है? महासागरों की यदि औसत सबकी मिला करके देखें तो कितनी है? चार हजार मीटर। महासागरों की औसत गहराई कितनी है? चार हजार मीटर। अगला देखें, <coughs> सॉरी, अगला देखें, वायुमंडल में जल वाष्प की मात्रा कितनी है? वायुमंडल में जीरो से चार प्रतिशत तक जल वाष्प की मात्रा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सौर विकिरण का कितना प्रतिशत भाग पृथ्वी पर पहुंचता है? इक्यावन प्रतिशत। सौर विकिरण का कितना भाग पहुंचता है पृथ्वी पर? इक्यावन प्रतिशत। समुद्री जल में पाया जाता है सोडियम क्लोराइड। समुद्री जल में क्या पाया जाता है? सोडियम क्लोराइड, याद रखिएगा, सोडियम क्लोराइड समुद्री जल में। अगला देखें, पछुआ हवा को क्या कहते हैं? जो पछुआ हवा होती है उसको क्या कहते हैं? गजरता चालीसा। पछुआ हवा को क्या कहते हैं? गजर, गजरता चालीसा, चालीसा, ठीक है, <clears throat> गरस्ता चालीसा, सॉरी, गरस्ता चालीसा।
थोड़ा गला डिस्टर्ब है लेकिन फिर भी अपन को पढ़ना है पूरा। देखिए आगे देखें, समुद्री जल की औसत लवणता कितने प्रतिशत होती है? समुद्री जल की औसत लवणता कितने? पैंतीस प्रतिशत उसमें औसतन लवणता पाई जाती है, ठीक है, लवणता और खारापन जिसको अपन बोलते हैं। अगला देखें, ओजोन परत को नष्ट करने वाली गैस कौन सी है? C F C. C F C का फुल, फुल फॉर्म हम बता चुके हैं, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है, बिल्कुल मोस्ट है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट, ठीक है। ओजोन परत को नष्ट करने वाली गैस, क्योंकि ये पिछले टेट एग्जाम में पूछा गया इसलिए <clears throat> तो कौन सी है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन। अगला देखिए, जाड़े के दिनों में वर्षा कहाँ होती है? जाड़े के दिनों में वर्षा कहाँ पर होती है आपको बतलाना है। तो जाड़े के दिनों में वर्षा कहाँ पर होती है? तमिलनाडु के तटों पर, ठीक है। जाड़े मतलब ठंडी के दिनों में वर्षा कहाँ पर होती है? तमिलनाडु के तटों पर। अगला देखें, फेरल का नियम किससे संबंधित है? जो फेरल का नियम है किससे संबंधित है? तो पवनों की दिशा से, पवन मतलब वायुओं की दिशा से, पवनों की दिशा से क्या है? फेरल का नियम संबंधित है। सेल, कोयला और चूना पत्थर है, क्या है? अवसाद चट्टाने, ठीक है। सेल मतलब जो शिलाएं रहती ना वो, कोयला और चूना पत्थर है, कौन सी चट्टानें कहलाती हैं? अवसादी चट्टानें, इनको सेंटीमेंटरी रॉक भी कहते हैं, ठीक है, अवसादी चट्टानें। अगला देखें, ग्रेनाइट और बेसाल्ट है, ऐसे संबंधित भी एक आध प्रश्न आता है, इसलिए मैंने इन प्रश्नों में आपको लिया है। वन लाइनर प्रश्न है, सम अपना आपका कम समय लगेगा और ज़्यादा उपयोग होगा। ऐसे लगभग हमें आपको 500 प्रश्न याद कराने जिसमें से आपका पूरा पेपर आ जाए, ठीक है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक कर दें। अगला देखें तो आग्नेय चट्टानें, ग्रेनाइट और बेसाल्ट कैसी चट्टानें हैं? आग्नेय हैं। अगला देखें, जल राशि का कितना भाग जल स्वच्छ है? 2.5 भाग क्या है? जल स्वच्छ है। जल राशि का जितना भाग है उसमें से 2.5 स्वच्छ है, साफ। स्लेट और संगमरमर है, स्लेट और संगमरमर कैसी चट्टानें हैं? रूपांतरित चट्टानें। कैसी चट्टानें? स्लेट और संगमरमर रूपांतरित चट्टानें। पछुआ हवाओं के कारण होती है क्या? चक्रवाती वर्षा। चक्रवाती, चक्रवाती वर्षा किस कारण से होती है? पछुआ हवाओं के कारण से होती है। अगला देखें, उल्का से संबंधित घटनाएं होती हैं किस मंडल में होती है? मध्य मंडल में। उल्का से संबंधित घटनाएं किस मंडल में होती हैं? मध्य मंडल में होती हैं, याद रखिएगा बिल्कुल। क्षोभ मंडल में प्रति एक किलोमीटर की ऊंचाई पर जाने पर ताप घटता है, कितना घटता है? 6.4 डिग्री सेंटीमीटर ताप घट जाता है। वनस्पतियों, जानवरों और सूक्ष्म जीवों के अवशेष पाए जाते हैं अवसादी चट्टानों में।
ठीक है, वनस्पतियों, जानवरों और सूक्ष्म जीवों के अवशेष कहाँ पर पाए जाते हैं? अवसादी चट्टानों में। अगला देखें, अब ये अपन ने अवसादी चट्टानें पढ़ा था, कौन कौन सी कहलाती हैं आपको कमेंट में बतलाना है। अगला देखें, ग्रीन हाउस गैसों की संकल्पना किससे की थी, किसने की थी, सॉरी, ग्रीन हाउस गैसों की संकल्पना किसने की थी? जोसेफ फ्रारियर। ठीक है, जो जोसेफ फ्रारियर ने ग्रीन हाउस गैसों की कल्पना की थी। पर्यावरण के अध्ययन को कहते हैं इकोलॉजी। इकोलॉजी क्या, किसको अध्ययन को? पर्यावरण के अध्ययन को इकोलॉजी कहते हैं। <clears throat> अगला देखें, भारत में मानसून का वर्णन करने वाला पहला व्यक्ति कौन था? भारत में मानसून का वर्णन करने वाला पहला व्यक्ति कौन? अल मसूदी, जो कि अरब का विद्वान थे। ठीक है, अल मसूदी ने सबसे पहले मानसून का वर्णन भारत में किया था अपने। अगला देखें, झारखंड का राज्य गंगा नदी संरक्षण प्राधिकरण गठित हुआ वर्ष 2009 में। जल प्रदूषण निवारण तथा नियंत्रण अधिनियम लागू हुआ किस वर्ष में? 1974 में। विश्व जल संरक्षण दिवस मनाया जाता है, ये मोस्ट है। ठीक है, विश्व जल संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो मनाया जाता है 22 मार्च को। बहुत ऐसे अच्छे अच्छे प्रश्न आप तक लेकर के आएंगे, आप हमसे जुड़े रहें। जैविक संसाधन नहीं है शुद्ध जल, ये जैविक संसाधन नहीं है। अगला देखें, भारत सरकार द्वारा केंद्रीय गंगा प्राधिकरण का गठन किया गया वर्ष 1985 में। एक ना एक क्वेश्चन सन से संबंधित आते ही है। आगे, सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे में इसका नाम बदलकर राष्ट्रीय नदी संरक्षण प्राधिकरण एनआरसीए कर दिया। किस चीज़ का बदला था? केंद्रीय गंगा प्राधिकरण का नाम बदल करके क्या कर दिया? राष्ट्रीय नदी संरक्षण प्राधिकरण। ठीक है, गंगा की जगह क्या कर दिया उसको, केंद्र की जगह राष्ट्र वही कर दिया और गंगा की जगह नदी प्राधिकरण कर दिया। केवल गंगा को नहीं लिया, सबको ले लिया। चलो अगला देखो, national Ganga river basin authority की स्थापना कब की गई? फरवरी 2009 में। केंद्रीय बजट 2014 में समन्वित गंगा संरक्षण अभियान को कहा गया क्या? नमामि गंगे। नमामि मतलब नमस्कार करता हूँ, गंगे मतलब गंगा को। ठीक है, तो इसको क्या कहा गया? नमामि गंगे। अगला देखें, संस्कृत की वीडियो हम आप तक रेगुलर पहुंचा रहे हैं, जो लोग ली हो तो पढ़ सकते हैं। राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण का गठन किया गया, कब किया गया था? फरवरी 2009 में पढ़ा चुका। चलिए अगला देखें, एनजीबीआरए का लक्ष्य है कि गंगा को उसमें प्रवाहित होने वाले औद्योगिक अपशिष्ट व अशोधित सीवेज जल से मुक्ति दी जाए। ठीक है, कब तक है, कब तक का लक्ष्य? 2020 तक का रखा है भैया। जो गंगा में जितना प्रदूषण हो रहा है ना औद्योगिकों के कारण से, फैक्ट्रियों का सब मटेरियल निकल रहा है उसके कारण, तो उसको 2020 तक क्या करना है? साफ। <clears throat> उसको बंद करना है, मुक्त कर देना उससे। अगला देखें, वर्ष 2009 में भारत ने स्वच्छ गंगा के लिए स्थापित किया क्या? राष्ट्रीय गंगा नदी तलहटी प्राधिकरण किया था। किस लिए? कि गंगा स्वच्छ रहे। जिस पर्यावरणविद को जल पुरुष के नाम से जाना जाता है, मोस्ट है, राजेंद्र सिंह जी को क्या जाना जाता है? किस नाम से? जल पुरुष के नाम से जाना जाता है। अगला देखें, तरुण भारत संघ नामक गैर सरकारी संगठन के चेयरमैन कौन है? तो राजेंद्र सिंह। तरुण भारत संघ के क्या है ये चेयरमैन है, उनको जल पुरुष भी कहते हैं। दोनों चीजें याद रखिएगा। पानी, पीने के पानी को शुद्ध करने के लिए प्रयोग में जिसे लाया जाता है, पीने के पानी को शुद्ध करने के लिए प्रयोग में किसको लाया जाता है? क्लोरीन को। किसको लाया जाता है पानी को शुद्ध करने के लिए, पीने के लिए? क्लोरीन को। चलिए, बहुत सारे आज प्रश्नों पर हमें चर्चा करनी है और अभी प्रश्न लेते हैं। अगला देखें, रेगिस्तान में पाए जाने वाले, पूरा वीडियो आप देखेंगे तो एक भी क्वेश्चन आपसे नहीं छूटेगा। और प्ले लिस्ट में जाकर के आपको जिस भी सब्जेक्ट के वीडियो देखने आप देख सकते हैं। रेगिस्तान में पाए जाने वाले पौधों की पत्तियां जल हानि को रोकने के लिए प्रायः बदल जाती हैं। किसमें? कांटों में बदल जाती हैं। ठीक है, रेगिस्तान पौधों की जो पत्तियां वो जल हानि को रोकने के लिए किसमें बदल जाती हैं? कांटों में। अगला देखें, गंगा नदी डॉल्फिन की समष्टि में ह्रास के लिए शिकार चोरी के अलावा और क्या संभव कारण है? ठीक है, डॉल्फिन की समष्टि के लिए शिकार चोरी के अलावा और क्या साधन है? तो देखें, नदियों पर बांधों और बराजों का निर्माण, नदियों पर बांध बराजों का निर्माण किया जाए। संयोग से मछली पकड़ने के जालों में फंस जाना, संयोग से मछली पकड़ने के जाल में, नदियों के आसपास के फसल खेतों में संश्लिष्ट उर्वरकों और अन्य कृषि रसायनों का इस्तेमाल। थोड़ा बहुत यदि कहीं प्रिंटिंग मिस्टेक हो तो आप उसको सुधार लीजिए, जैसे यहाँ लिखा ना तो उसको अन्य पढ़ना है। चलिए और अच्छे क्वेश्चन आगे पढ़ते हैं। IUCN ने इन्हें रेड लिस्ट सूची में संकटग्रस्त वर्ग में रखा है। जो रेड लिस्ट सूची मतलब संकटग्रस्त जो वर्ग होता है तो उसको रेड लिस्ट सूची में रख दिया। किसको रख दिया है? मैग्नेटिक डॉल्फिन जो है उसको किस में रख दिया है? ए, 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 रेड लिस्ट सूची में, कि अब इनकी रक्षा की जाए, संकटग्रस्त हैं। ठीक है, अगला देखो, कई डॉल्फिन संयोग से मछली पकड़ने वाले जाल में फंस जाती हैं। ठीक है, डॉल्फिन जो होती हैं फंस जाती हैं, इसे कहते हैं क्या? बाई कैच, मतलब संयोग से फंस गए, उनको पकड़ना नहीं चाह रहे तो उसको क्या कहते हैं? बाई कैच। अगला देखिए, गंगा नदी डॉल्फिन संरक्षण कार्यक्रम आरंभ किया था वर्ष उन्नीस सौ संतानवे में। ठीक है, इसमें डॉल्फिनों का संरक्षण किया जाता है। अगला देखें, भारत का राष्ट्रीय जलजीव घोषित किया गया है किसको? ये बहुत मोस्ट है। राष्ट्रीय जलजीव कौन है भारत का? है डॉल्फिन। डॉल्फिन जो मछली होती है ना, वो क्या है? राष्ट्रीय जलजीव है। अगला देखें, 30 जून 2008 को जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य योजना आरंभ की गई थी। ठीक है, national action plan of climate change NAPCC ठीक है, का एक भाग है। तो राष्ट्रीय जल मिशन उसी का क्या है, एक भाग है। इसका फुल फॉर्म भी पूछ सकते हैं एन ए पी सी सी का, तो याद रखना national action plan on climate change. चलिए, बहुत अच्छे, हमें उम्मीद है आपको प्रश्न लग रहे होंगे, समझ में भी आ रहे होंगे दोस्तों। समझ में ना आ रहे हो तो आप बताएं। चलिए आगे देखते हैं। Water diversion and control of pollution cess act लागू किया गया, कब किया गया था? 1977 में, सन 1977 में एक्ट लागू हुआ। जल शुद्धिकरण प्रणालियों में परावैगनी अल्ट्रावायलेट, जिसको क्या यूएन, ठीक है, विकिरण की भूमिका है। जल शुद्धिकरण में जो परावैगनी की क्या भूमिका है तो बताए देखें, यह जल में उपस्थित नुकसानदेह सूक्ष्म जीवों को निष्क्रिय या नष्ट कर देती है। ठीक है, जल में जो उपस्थित नुकसानदेह जो सूक्ष्म जीव है ना, जो हमें आंखों से नहीं दिखाई दे रहा, तो उनको निष्क्रिय कर देती है या नष्ट कर देती है। कौन? परावैगनी, जिसको अल्ट्रावायलेट विकिरण कहते हैं। अगला देखें, परावैगनी विकिरण एक प्रकार का क्या है? विद्युत चुंबकीय विकिरण है। कैसा है परावैगनी विकिरण? एक प्रकार का विद्युत चुंबकीय विकिरण। अगला देखें, जल को जीवाणु मुक्त करने हेतु प्रयुक्त होता है। जल को यदि जीवाणुओं से मुक्त करने, जल में जीवाणु है तो उनसे मुक्त करने के लिए क्या ओजोन, क्या क्या प्रयोग होता है? ओजोन और क्लोरीन डाइऑक्साइड, क्लोरीन डाइऑक्साइड और क्लोरीमीन। ठीक है, ये तीन चीजें किसको जल को शुद्ध करने में प्रयुक्त होती हैं। अगला देखें, यमुना एक्शन प्लान औपचारिक रूप से प्रारंभ किया गया उन्नीस सौ तिरानवे में। ठीक है, यमुना एक्शन प्लान औपचारिक रूप से कब प्रारंभ हुआ? उन्नीस सौ तिरानवे में। यमुना कार्य योजना तथा गोमती कार्य योजना को अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में अनुमोदित किया गया। गंगा कार्य योजना द्वितीय चरण के तहत यमुना कार्य योजना और गोमती कार्य योजना को अनुमोदित किया गया था। ठीक है, अगला देखो, श्री श्री रविशंकर की संस्था आर्ट ऑफ लिविंग द्वारा वर्ल्ड कल्चरल फेस्टिवल आयोजित किया गया। ठीक है, क्योंकि ये हाईलाइट हुआ था ये मैटर पर्यावरण के उसके उससे, तो कब किया गया था? 11 से 13 मार्च 2016 के बीच में किया गया था। दोस्तों वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, हमारी लिंक आप सब तक पहुंचा दें, इससे ज़्यादा लोग जुड़ सके, जितने ज़्यादा लोग पढ़ेंगे उतना बढ़िया होगा। और आप यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, इससे आपके ही लिए आगे जो ऐसे वीडियो आएंगे आपके काम के वो तक पहुँचेंगे। अब एक हम क्वेश्चन आपको दे रहे हैं जिसका उत्तर आपको कमेंट में बताना है। वर्तमान में मैली से निर्मल यमुना पुनरुद्धार योजना 2017 चलाई जा रही है, यह स्वच्छता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। इसका उत्तर आपको बताना है, नहीं तो अगले वीडियो में हम बताएंगे। दोस्तों बहुत अच्छे तरीके से आप लोग पढ़ रहे हैं, आपके रिस्पॉन्स भी हमें मिल रहे हैं, इसी तरह से आप हमसे जुड़े रहें। जय हिंद।